हेलो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। रैबिट रीवा का हाथ हटाकर बोली, हाय, इतने हक से बोलोगे तो मैं जरूर आसपास भटकूंगी। कल्कि अपने भाई को पीछे से गले लगाकर बोला, भाई आप भी मेरे साथ मुंबई आ रहे हैं, मैं बहुत खुश हूँ। कल्कि ने अपना सिर रुद्र की पीठ पर रखा हुआ था। आदित्य जी का उदास चेहरा अपने बच्चों की खुशी देखकर खिल उठा था, लेकिन आदित्य जी अंदर से काफी परेशान और उदास हो गए थे। जो रीवा की चालाक नजरें भांप लेती है। अब आगे रीवा अंदर जाकर अपने कान पर हाथ लगाकर बोली, सर्किट अभी जो भी हुआ तुम उसे देख तो नहीं पाए, लेकिन तुमने उसके बारे में जरूर सब कुछ सुन लिया होगा। अब मुझे असली कल्पित के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल कर दो। ये सब किसके कहने पर किया गया है? जितनी जल्दी हो सके मुझे यह इन्फॉर्मेशन तुम दे देना, क्योंकि मैं जानती हूँ आज उसने पापा पर हाथ डाला है, कल वो रुद्र भैया कल्कि पर या फिर मुझ पर भी हाथ डालने की कोशिश कर सकता है। रीवा, मैंने कुमावत और उस चांदनी का मोबाइल हैक कर लिया है, कुछ ही देर में इन्फॉर्मेशन तुम्हारे पास होगी, सर्किट ने कहा। वैसे रीवा, तुम्हारे लिए एक जॉब ऑफर आया है, क्या तुम करोगी? सब तुम्हारी उंगलियों पर नाचेंगे, जरा सोचकर जवाब देना, सर्किट अपनी पीसी पर उंगलियां चलते हुए बोला। अगर मुझे वो जॉब पसंद आई तभी जाकर मैं उसको जॉब करूंगी, और जब तक मेरी मर्जी होगी तब तक मैं जॉब करूंगी, उसके बाद छोड़ दूंगी, और मुझे कोई भी फोर्स नहीं कर सकता। यह मुझे जॉब ऑफर करने वाले लोगों से बोल देना कि वह अपनी मर्जी के मालिक है, जो उसका मन करता है वह वही करती है, रीवा मुस्करा कर बोला। अरे यार, पहले मेरी बात तो सुन ले पूरी, तुझे है ना हाई कोर्ट जज पैनल में शामिल किया जा रहा है, बोल क्या बोलती है, करेगी जॉब? सर्किट बहुत उम्मीद से बोला। नो, मना कर दो, इंग नॉट इंटरेस्टेड, रीवा टपक से बोली। यार कर लेती, मेरे कुछ केस है उसमें उन्हें क्लियर कर देती, वैसे भी बहुत सारे जुर्म मेरे सिर पर लगे हुए हैं, कोई बड़ा जुर्म सिर पड़े तब बताना, तब ज्वाइन करूंगी, बोलकर रीवा बात खत्म कर देती है। दूसरी तरफ अश्वत्थ गुस्से से अपने आदमियों पर चिल्ला कर बोला, ये किस बेवकूफ़ इंस्पेक्टर को तुमने काम सौंपा था? क्या तुम लोग जानते नहीं थे वो चांदनी एक प्रोस्टिट्यूट है और तुमने उसी को उस बूढ़े पर इल्जाम लगाने के लिए भेज दिया? जरा तो बुद्धि का इस्तेमाल करते तुम लोग। तुम लोग एक नंबर के बेवकूफ़ हो। उसकी इंसल्ट करने भी पहुंचे तो कहाँ उसकी घर पर, उसके कॉलेज जाते, कॉलेज में जाकर उसकी पूरी इज्जत की धज्जियां उड़ा देते, तब जाकर तुम उसके घर जाते हैं। वो कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहता। बेवकूफ़ों की फौज भर रखी है मैंने। सॉरी बॉस, हमें पता नहीं था। कुमावत उस लड़की की शक्ल देखकर ही भाग जाएगा। हमने जब पूछ काम पूरा हो गया तो बोला, तुम लोग गलत जगह हाथ डाल रहे हो, तुम लोग जानते नहीं वो बहुत खतरनाक है, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारे किसी भी काम में कोई साथ नहीं दे सकता। ऐसा कौन है वहाँ जो उन लोगों की मदद कर रहा है? कुमावत से कहो अश्वर आहूजा ने बुलाया है, अश्वर ने कहा।
एक आदमी दौड़ता हुआ आया और बोला, बॉस कुमावत मार गया, उसके साथ वो लड़की चांदनी भी। अश्व ये खबर सुनकर हैरान हो जाता है। अश्व अपने आदमियों से बोला, जाकर पता करो उस मास्टर के साथ ऐसा कौन सा इंसान आ गया है, जिसे देखकर कुमावत की भी हालत खराब हो गई थी, जो एक नंबर का कतारानकन तारानकन क्रिमिनल और काउंटर स्पेशलिस्ट था। इस इंसान के आते ही वो दुनिया छोड़कर चला गया। अश्व गुस्से बोला, कुछ ही घंटे में रात होने वाली है, तुम जाकर उसे मास्टर के घर में आग लगा देना। उस मास्टर के साथ साथ उसकी दोनों औलादें भी जलकर राख हो जाएगी। हाँ, बस इस बात का ख्याल रखना कि वो लड़की रीवा, वो मुझे जिंदा चाहिए, कुछ भी करके उस लड़की को वहाँ से सुरक्षित निकलना और उस मास्टर के घर को फूंक देना। ओक बॉस, बोलकर वो आदमी वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ रैबिट ने सबके लिए खाना बनाकर टेबल पर लगा दिया था। रैबिट ने लोगों के हिसाब से वहाँ दो चेयर भी बढ़ा दी थी। रैबिट ने अपनी चेयर रुद्र के बगल में लगा ली थी। रीवा और कल्कि ने अपने कपड़े बदल लिए थे। रीवा ने कल्कि के हो लोअर टी शर्ट पहन लिया था। उसमें भी रीवा बहुत सुंदर लग रही थी। कल्कि की नज़र रीवा से हट ही नहीं रही थी। ओ हेलो, मुझे अपनी चेयर थोड़ी दूर ही रखो, ठीक है? मैं तुम्हारा कोई पति नहीं हूँ जो मुझ हरदम चिपकती रहती हूँ, रुद्र चीर कर बोला। रुद्र की बात सुनकर रैबिट चिढ़ते हुए बोली, ओ हेलो के बच्चे, मैं तुम्हारे पास नहीं बैठी हूँ, मैं पापा के पास बैठी हूँ, आई समझ। और अपने आप को ज्यादा हीरो समझने की यह गलतफहमी निकाल कर फेंक दो कि दुनिया में तुम ही सबसे ज्यादा सुंदर हो हूँ, हाँ नहीं तो। रीवा आदित्य जी के हाथ पर अपना हाथ रख कर बोली, पापा आप परेशान मत होइए, किसी के कीचड़ उछालने से कोई बात सच नहीं हो जाती है। आप अच्छे हैं तो जरूरी नहीं हर कोई आपकी अच्छी देखे। किसी ने आपकी इमेज को जानबूझकर खराब करने की कोशिश की है और मैं उसका पता लगा कर रहूंगी। आखिरकार कौन शख्स है जो आपकी बेइज्जती पूरी समाज में करना चाहता है। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है रीवा बेटा कि तुम इस परिवार पर कभी भी कोई आंच नहीं आने दोगी, और मैं ठीक हूँ। अब तुम खाना खा लो, सुबह से तुमने कुछ भी नहीं खाया है, आदित्य ने कहा। आदित्य जी के चेहरे पर बेशक शांति के भाव आ चुके थे, लेकिन उसके अंदर एक अलग ही तूफान उमड़ रहा था। उनका ये सोच सोच कर कलेजा बैठ जा रहा था कि जब आदित्य कल ऑफिस कॉलेज जाएंगे तो वहाँ के सभी स्टूडेंट उनको गंदी नज़रों से देखेंगे, साथ ही उनकी नौकरी पर भी खतरा हो सकता है। कल्कि चुपचाप खाना खा रहा था। उसका मन कल रीवा को छोड़कर मुंबई जाने का बिल्कुल नहीं था। बहुत सालों बाद मिली रीवा के साथ वो कुछ टाइम बिताना चाहता था, लेकिन अपनी फैमिली कंडीशन देखकर कल्कि कॉलेज ज्वाइन करने का फैसला लेता है। रीवा कल्कि के चेहरे पर आए मिले खुले भाव को देखकर समझने की कोशिश कर रही थी। रीवा मन ही मन सोच रही थी, कल्कि किसी बात से परेशान है। रीवा कल्कि के हाथ पर हाथ रख अपना हाथ रख देती है। कल्कि नजर उठाकर रीवा को देखता है। रीवा अपनी नजरों से ही कल्कि से पूछती है, क्या हुआ हुआ परेशान किया हो? कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताओ।
कल्कि अपनी आंखों से इशारा करके बोला, कुछ नहीं हुआ, सब है, बस कल के बारे में सोच रहा हूँ। सभी अपना डिनर जल्दी ही खत्म कर लेते हैं। आदित्य जी घर के बैकग्राउंड बने गर्दन में टहलने लगते हैं। रैबिट और रुद्र किचन में जाकर बर्तन धोने लगते हैं। रीवा और कल्कि टेबल साफ कर देते हैं। रीवा कल्कि से बोली, चलो कल्कि मैं तुम्हारी कल की सारी पैकिंग करवा देती हूँ, ताकि कल जब तुम जाओ तो कोई भी सामान यहाँ छूट न जाए। रीवा की बात सुनकर कल्कि के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। जल्दी ही रीवा कल्कि के रूम में थी। रूम के अंदर आते ही रीवा को एक अलग सा अजीब सा एहसास होता है। उसकी पूरे बदन में एक अलग ही गुदगुदी सी होने लगती है, क्योंकि रेवा अब कल्कि की पत्नी थी और रीवा उन दोनों के बीच वो सब होने का इंतजार कर रही थी। कल्कि अपना सामान निकालकर बाहर रख रहा था और रीवा उन्हें अच्छे से तय करके सूटकेस में लगा रही थी। लगभग एक घंटे के बाद सब कुछ रखा जा चुका था। रीवा ने कल्कि से कहा, आज हमारी शादी हुई है तो क्या हम अपनी सुहाग रात नहीं बनाएंगे? कल्कि अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके रेवा को देखा है और मन में सोचता है, ये लड़की होकर अपनी पहली रात के लिए कितनी ज़्यादा एक्साइटेड है और मैं हूँ कि मुझे कल की चिंता हो रही है। हाँ वो वो मैं वो मैं बहुत थक गया हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है और कल मुझे मुंबई भी जाना है, इसके लिए मेरा सोना बहुत ज़रूरी है, बोलकर कल्कि अपने बेड पर ताकि हमें मुंह दबाकर लेट जाता है, लेकिन वह भूल जाता है उसकी शादी जिससे हुई है उसकी आगे बहाने नहीं चलने वाले। चार पति देव, मैं अपना मुंह मीठा करके ही सोऊंगी। आज मेरी शादी हुई है और मेरा पति आज ही मुझे छोड़कर जा रहा है, यह नहीं कि अपनी पत्नी को थोड़ा सा प्यार दे दे, सभी मर्द एक जैसे होते हैं, बोलकर अपना मुंह फुलाकर उसी बेड पर बैठ जाती है। कल्कि वापस से रीवा के बगल में बैठ जाता है। कल्कि रीवा का हाथ पकड़कर बोला, मैं तुम्हें अभी छूना नहीं चाहता क्योंकि मैं तुमसे दूर नहीं रह पाऊंगा। कल मैं मुंबई जा रहा हूँ पूरी दो साल के लिए और इन दो सालों में मैं सिर्फ तुमसे बात ही कर पाऊंगा और वीडियो कॉल पर देख पाऊंगा, लेकिन मैं तुम्हें छू नहीं पाऊंगा। तुम समझ रही हो मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ पति देव, मैं समझ गई कि आप मुझे सिर्फ थोड़ा सा प्यार करेंगे, बोलकर रीवा कल्कि के होंठों पर अपने होंठ रख देती ही। To be continue.